Hey guys, welcome back to the new video. My name is Manish and I hope you all are doing absolutely fine. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं TCS की buyout पॉलिसी के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बहुत ही बार ये होता है कि आप TCS से रिज़ाइन करते हैं। जैसे आप सबको पता है कि TCS का जो noticeperiod है वो 90 डेज़ का है, बट कभी कभार सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि आपकी जो नेक्स्ट जॉब है वो 90 डेज़ वेट नहीं कर सकती, या आपको कहीं एजुकेशन आपको लेनी है, आपका जो सेशन स्टार्ट हो रहा है वो just within a month start हो रहा है, क्योंकि एडमिशन प्रोसीजर में कोई ऐसा नहीं होता कि आपको छः महीने पहले ही आपको एडमिशन मिल गई है। Admission spontaneous on the spot भी मिल सकती है। uh, तो उस रीज़न में आपको पूरा आप 90 डेज़ सर्व नहीं कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ये क्या मतलब ये buyout क्या होता है और आप इसे कैसे अवेल कर सकते हैं और TCS में क्या सच में buyout दिया जाता है या नहीं दिया जाता है। तो आज की वीडियो इसी के बारे में होने वाली है। तो देखो, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि buyout जो है वो बहुत ही एक रेयर चीज़ है मिलने के लिए, क्योंकि 95% ऑफ द टाइम्स मैंने देखा है कि जो मैनेजर होते हैं वो आपका noticeperiod शॉर्टन अप नहीं करते हैं, वो आपको अर्ली रिलीज़ नहीं देते हैं। देखो, दो टाइप के प्रोजेक्ट हो सकते हैं। एक प्रोजेक्ट तो ऐसा है कि जिसमें आपको noticeperiod में बिल्कुल भी काम नहीं है, आप अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं। और दूसरा noticeperiod वाला प्रोजेक्ट ऐसा हो सकता है जहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा काम है। तो आप सोच रहे होंगे पहला वाला तो आपको अर्ली रिलीज़ दे देगा ना। <laughs> नहीं भाई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोनों केसेस में आपको अर्ली रिलीज़ मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। आपके एक अच्छे टर्म्स एंड कॉन्टैक्ट होने चाहिए अपने मैनेजर के साथ या अपने इमीडिएट सुपरवाइज़र के साथ, तभी आपको एक अर्ली रिलीज़ मिल सकती है, वरना चांसेस बहुत ही कम है buyout मिलने के। और सेकंड जो मैं बताना चाहूँगा वो है कि क्या buyout बिल्कुल भी नहीं मिलता है? नहीं, ऐसा भी कोई केस नहीं है कि buyout बिल्कुल भी नहीं मिलता है। कुछ कुछ मैनेजर्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव भी होते हैं, तो वो आपको buyout का ऑप्शन दे देते हैं। तो मैंने देखा है कि मेरा एक फ्रेंड था, आ, उसका उसका माइंड ट्री ऑर्गेनाइजेशन है उसमें हो रहा था, ठीक है। तो माइंड ट्री को इमीडिएट रिक्वायरमेंट थी, they said they can wait only up till two months. तो टू मंथ्स हो गया, मतलब आप सिक्सटी डेज़ लगा के चलो। उन्होंने बोला कि हम सिक्सटी डेज़ का ही आपको दे सकते हैं, और ये बात ऑफ़र लेटर देने से पहले की थी जो एचआर के साथ बात होती है। तो उसने उसने बोला हाँ हाँ मेरे को I talk to my manager, मेरे को आराम से मिल जाएगा because uh, Because there is not much dependency on me on this project I recently join तो मेरे को आराम से सिक्सटी डेज़ में मिल जाएगा। तो उसी बेसिस पे उसको एक कंडीशनल ऑफ़र दिया गया कि uh, अगर आप सिक्सटी डेज़ के अंदर ज्वाइन करते हैं तभी आपको पोजीशन के लिए कंसिडर किया जाएगा और आप उससे एक दिन भी लेट होते हैं तो ये ऑफ़र नल एंड वॉइड होगा। तो उसने अपने मैनेजर से बहुत बात की कि प्लीज़ आप मेरे को रिलीज़ करो आ, मेरे को जाना है न्यू जॉब ज्वाइन करनी है। बट अनफॉर्चुनेटली उसको नहीं रिलीज़ किया और उसका वो वाला ऑफ़र उसके हाथ से चला गया। तो ऐसा भी होता है देखो, इसलिए एक बात है कि अगर आप किसी भी जॉब आपको अगर ऑफ़र मिल रहा है तो आप प्लीज़ उसके एचआर को आप एक स्ट्रेट लाइंस पे बोल दीजिए कि you have a notice period of 90 days. आप बिल्कुल भी झूठ मत बोलिएगा कि आप जल्दी आ जाएंगे, आप बाद में आ जाएंगे, क्योंकि यूजुअली buyout बहुत ही मुश्किल होता है, अर्ली रिलीज़ लेने के लिए एक बहुत ही एक मुश्किल सिनेरियो है। तो अगर आप अपनी साइड से पहले ही एक क्लियर होके चलेंगे कि अगर आपको नाइन्टी डेज़ ही सर्व करना है, वो आपके लिए एक ज़्यादा अच्छी बात होगी, ठीक है। आ, पर buyout कैसे मिलता है, ठीक है, तो मैंने ये भी देखा है कि लोगों को सेवेंटी फाइव डेज़ पे ही रिलीज़ कर दिया गया है, ठीक है, और उनको जो फुल एंड फाइनल settlement है उसमें उनको अपने फिफ्टीन डेज़ का पे करना पड़ा है बेसिक सैलरी का। तो ऐसा भी देखा है। और ऐसा भी मैंने देखा है कि एम्प्लॉय बेंच में है और उसको एक ऑफ़र मिल गया तो आरएमजी या जो एचआर है वो उसको उसी टाइम दो तीन दिन में ही रिलीज़ कर देते हैं, एक अर्ली रिलीज़ मिल जाता है। और सबसे बेस्ट चांस जो अर्ली रिलीज़ का है वो है कि अगर आप किसी प्रोजेक्ट में काम नहीं कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ ये सबसे ज़्यादा एक अच्छा रीज़न क्यों है आपको कि अर्ली रिलीज़ मिल जाएगा। देखो tcs कैसे कमाता है। tcs अपने रिसोर्स को किसी प्रोजेक्ट में टैग करता है और वो उस क्लाइंट से उसके लिए एक बिल्स लेता है, वो क्लाइंट एक बिलेबल रिसोर्स होता है। पर अगर आप किसी भी प्रोजेक्ट में काम नहीं कर रहे हो तो आप एक नॉन बिलेबल रिसोर्स हो, मतलब ऑर्गेनाइजेशन आपके नाम पे कुछ नहीं कमा रहा है। इनफैक्ट जो ऑर्गेनाइजेशन के पास एक रिजर्व पूल पे पैसा है उस पैसे से आपकी सैलरी दी जा रही है, तो कंपनी सरप्लस में नहीं जाएगी, कंपनी नेगेटिव में जाएगी। तो ऐसे रिसोर्सेज को तीन महीने बिना कुछ काम किए करने से सैलरी देने से अच्छा है वो उसको एक अर्ली रिलीज़ दे देते हैं। और जो तीन महीने में छोड़ के जाने वाला है उस पर कोई प्रोजेक्ट इन्वेस्ट भी नहीं करेगा, क्योंकि तीन महीने बाद तो आप वैसे ही जा रहे हो, तीन महीने में तो आपको केटी देने में ही टाइम लग जाएगा। तो चांसेस बहुत कम है नया प्रोजेक्ट मिलने के, आप एक बिलेबल रिसोर्स नहीं हो तो एक बहुत ही अच्छा चांस है कि आपको एक अर्ली रिलीज़ मिल जाएगी और आप अपनी न्यू ऑर्गेनाइजेशन टाइम पे ज्वाइन कर सकते हो।
ठीक है, और एक चीज़ मैंने देखी है कि जो न्यू एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो साल भर में ऑर्गेनाइजेशन छोड़ने की सोच रहे हैं, वो ये सोचते हैं कि आ, मैं नाइन्थ मंथ में रिज़ाइन कर दूंगा और जो तीन मंथ होंगे उसका noticeperiod करके मेरा एक साल हो जाएगा और मैं आराम से आ, चला जाऊंगा ऑर्गेनाइजेशन से अपना एक पूरा सर्टिफिकेट लेकर, और मेरे को बॉन्ड अमाउंट भी पे करना नहीं पड़ेगा। पर ऐसी बात नहीं है। इस सिनेरियो में एचआर क्या करते हैं, वो आपको एक अर्ली रिलीज़ दे देते हैं। सोचो अगर आपने नाइन्थ मंथ में रिज़ाइन किया, आपको एक महीने में बोलेंगे कि we can hold you up till one month, उसके बाद will give you release from TCS. तो उसमें क्या होगा, आपको बॉन्ड अमाउंट भरना पड़ेगा। <laughs> तो आप, आप समझ रहे हो ना कि किस टाइप से पॉलिसीज़ डिज़ाइंड है for the of course for the benefit of the organisation. तो ये है भाई buyout की थिंग। पर मैं ये भी नहीं कहूँगा कि आप buyout के लिए बिल्कुल भी ट्राई मत करो। देखो आप ट्राई करो, अगर आपकी किस्मत अच्छी है और अगर आपके मैनेजर को थोड़ी सी भी एम्पैथी है, वैसे भी आपको छोड़ के जाना ही है तो पंद्रह बीस दिन आपको होल्ड करने से कोई मतलब नहीं है। तो मैं तो आपको यही राय दूंगा, I will suggest you that कि आप अपनी केटी जितनी जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो सके उतनी जल्दी कंप्लीट कीजिएगा और अपनी डिपेंडेंसी उस प्रोजेक्ट से बहुत ही कम कर दीजिए, जिससे क्या होगा आपको अर्ली रिलीज़ में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। अ, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपने कभी अर्ली रिलीज़ ली है, अगर आपने अपने आसपास ऐसे सिनेरियोज़ देखे हैं तो प्लीज़ कमेंट पे मेरे को बताइएगा कि आपने क्या देखा है और क्या सच में अर्ली रिलीज़ इतना ज़्यादा मुश्किल होता है लेने के लिए जितना कि हमें बताया जाता है। मैंने तो ये भी सुना है कि आ, कोई कोई मैनेजर्स तो एकदम मुंह पे ही मना कर देते हैं कि buyout का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है tcs में, which is not true. Buyout her organisation में होता है, पर उसे अवेल करना ना करना वो आपके सुपरवाइज़र के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, तो यही थी आज की वीडियो buyout प्रोसेस के बारे में। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक पे लाऊंगा एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।